नमस्कार दोस्तों, मेरे इस चैनल में आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो पर हम बात करेंगे दुर्ग रायपुर एक्सप्रेसवे या bypass के बारे में। 93 किलोमीटर का ये bypass है। किस तरीके से मैंने धनोरा नाम की जगह और अन्य जगहों पर भी ये अपडेट दिया था समय समय पर। आज जो अपडेट दोस्तों दे रहा हूँ वो selud नाम की जगह, जो कि मेरे घर से 15 से 20 किलोमीटर की दूरी पर है। आप ये मान सकते हैं कि दुर्ग से 15 से 20 किलोमीटर। आप किस तरीके से फुटेज पर देख पा रहे हैं कि यहाँ पर आपका ओवरब्रिज का काम होगा और नीचे से ये रोड पास होगा। उसी तरीके से अगर मैं आपको बहुत आसान तरीके से दिखा पा रहा हूँ जूम करके, तो आप किस तरीके से देख रहे हैं कि बिटुमिन का काम भी शुरू हो चुका है। हालांकि मैंने लाइव जाकर वहाँ पर वीडियो में सारी चीज़ बताई है, बट आवाज़ उतनी क्लियर नहीं आई, इसलिए मुझे अलग से ये वीडियो बनाना पड़ा और सोचा कि उस वीडियो को इस वीडियो के माध्यम से शेयर ज़रूर करूं। तो आप लोग को जनरल आइडिया लग गया होगा कि काम किस तरीके से चल रहा है। काफ़ी फास्ट काम चल रहा है। ऐसा लगता है कि एक से डेढ़ साल में इस पे आवाजाही शुरू हो जाएगी। पर एक बात याद रखिए, मेन जो टाइम कंज्यूमिंग होता है इसी तरीके के फ्लाईओवर, क्योंकि दुर्ग रायपुर एक हाईली पॉपुलेटेड सिटी है और यहाँ से बहुत सारे शाखाएँ अलग-अलग जगहों के लिए रोड निकला हुआ है और वहाँ पर फ्लाईओवर का काम बहुत सारी जगहों पर चल रहा है। मतलब खुद दुर्ग में सात आठ जगह पर चल रहा है। तो हर जगह एक एम्बैंकमेंट स्ट्रक्चर हो गया, ब्रिज हो गया, फ्लाईओवर मत कहिए उसको, आप कह लीजिए ओवरपास कह लीजिए या अंडरपास कह लीजिए, क्योंकि उसको फ्लाई एश से उठा के, क्योंकि फ्लाई एश का उपयोग किया जा रहा है, फ्लाई एश से उठा के एक तरह का ब्रिज नुमा स्ट्रक्चर बनाएंगे, फ्लाईओवर मत कहिए उसको। तो इस तरीके से काम चल रहा है, तो वो काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग होता है। आशा करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।